नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bharat Yojna पे। आज हम बात करने वाले हैं national fertilizer limited recruitment 2023 के बारे में। तो आप यहाँ कब से कब तक अप्लाई कर पाइएगा, टोटल vacancy यहाँ कितना रखा गया है, qualification क्या क्या मांगा गया है, वो सब हम एक एक करके आपको यहाँ पे बताएंगे। यह है इसका notification, national fertilizer limited. यहाँ से आप वैकेंसीज पोजीशन देख सकते हैं, post लेवल पे स्केल, टोटल vacancy यहाँ कैटेगरी वाइज में यहाँ पे बांट दिया गया है वैकेंसीज को। तो जैसे कि आप post का नाम यहाँ देख सकते हैं, management trainee मार्केटिंग के लिए है। तो आपको जो पेमेंट मिलेगा चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार तक। टोटल यहाँ पे साठ वैकेंसीज रखा गया है और यहाँ कैटेगरी वाइज में बांट दिया गया है। जनरल के लिए ट्वेंटी फाइव, एस सी के लिए दस, एस टी के लिए छः, ओ बी सी के लिए तेरह और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए छः रखा गया है। Management trainee F and A के लिए आप यहाँ देख सकते हैं आपका पेमेंट जो है चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार तक है। टोटल यहाँ दस वैकेंसीज है। management trainee लॉ के लिए यहाँ अप्लाई करते हैं तो चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार तक पेमेंट मिलेगा, चार वैकेंसीज रखा गया है। जनरल के लिए तीन, ओ बी सी के लिए एक। मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है management trainee मार्केटिंग के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो एज मिनिमम एटीन रखा गया है, मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन रखा गया है। और qualification जो है आपको मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ पास हुआ होना चाहिए। टू इयर्स का एम बी ए या फिर पी जी डी बी एम या फिर आपको पी जी डी एम किया हुआ होना चाहिए मार्केटिंग से, या फिर एग्रीकल्चर बिजनेस मार्केटिंग से, या फिर रूरल मैनेजमेंट से, या फिर फॉरेन ट्रेड से। अगर आप बी एस सी इन एग्रीकल्चर किए हुए हैं, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ पास हुए हैं तो भी आप यहाँ अप्लाई कर पाएंगे। और जो S C, S T, P W D candidate है उन लोगों का यहाँ पे पचास परसेंट मार्क्स लाना कंपलसरी है। Management trainee F and A के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो eighteen to twenty seven years रखा गया है। बैचलर डिग्री आपको पास किया हुआ होना चाहिए, उसके साथ ही आपको फाइनल एग्जामिनेशन सी ए का पास किया हुआ होना चाहिए या फिर आई सी डब्ल्यू ए या फिर C M A. Management trainee law के लिए अप्लाई करते हैं तो eighteen to twenty seven years रखा गया है age. Full time bachelor degree किया हुआ होना चाहिए लॉ से, एल एल बी या फिर बी एल से। सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आपको पास हुआ होना चाहिए या फिर फाइव इयर्स का आपको integrated full time L L B या बी एल डिग्री आपको किया हुआ होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ पास हुआ होना चाहिए। एप्लीकेशन फ़ी जो है यहाँ पे अगर आप management trainee लॉ के लिए अप्लाई करते हैं तो सात सौ रुपया लगेगा। management trainee मार्केटिंग के लिए करते हैं तो सात सौ रुपया। Management trainee F and A के लिए अप्लाई करते हैं तो सात सौ रुपया लगेगा। और जो S C, S T, P W D, ex serviceman departmental category के हैं उन लोगों का यहाँ पे फ़ी नहीं लगेगा, यहाँ एक भी फ़ी नहीं है। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है आपका यहाँ O M R based examination लिया जाएगा। एग्ज़ाम के बाद आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप एग्ज़ाम में पास कर लिए जाते हैं तो पर्सनल इंटरव्यू होगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लास्ट में जाके आपका यहाँ पे दोनों का जो मार्क्स है वो आपका यहाँ जोड़ा जाएगा।
ओ एम आर बेस्ड जो एग्ज़ाम होगा वो एटी परसेंट मार्क्स का होगा, पर्सनल इंटरव्यू ट्वेंटी परसेंट मार्क्स का होगा। टोटल यहाँ सौ परसेंट का होगा, दोनों मिला के ही आपको यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। यहाँ पे आपको डेट बताया गया, तो ये ये फॉर्म जो है दो नवंबर से स्टार्ट हो चुका है और last date जो है एक दिसंबर तक रहेगा। और आप फॉर्म भर लेते हैं और फॉर्म में कुछ करेक्शन करना है तो वो आपका तीन दिसंबर से लेके चार दिसंबर तक आप यहाँ फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है और इससे इन्फॉर्मेशन मिलता है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।